दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके, और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं, और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। आपको नोटिफिकेशन और हमको नई वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिल जाया करे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को दोस्तों आपको एंड तक देखना है, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, तो वीडियो को देखना है एंड तक। और इस ऐप को इंस्टॉल करने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक और comment नहीं किया तो लाइक और comment करके हमें बताइएगा कि वीडियो कैसी लगती है आपको। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आज की जो वीडियो मैं ऐप बताने वाला हूँ वो एप्लीकेशन काफ़ी मज़ेदार है। दोस्तों आपके फ़ोन में बहुत सारा इंटरनल स्टोरेज मिलता है, लेकिन वो एक टाइम के बाद ख़त्म हो जाता है। ओके दोस्तों, तब आपके पास मैसेज आना स्टार्ट हो जाता है, स्टोरेज स्पेस is running out, फलाना ठिकाना, इस तरीके से। लेकिन क्या इस चीज़ का सॉल्यूशन है? दोस्तों सॉल्यूशन बहुत सारे हैं, उनमें से आज एक सॉल्यूशन मैं आपके पास लेके आया हूँ। दोस्तों क्लाउड, आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, आपको पता होगा दोस्तों, आप जीमेल पे जब भी कोई अपनी आईडी बनाते हैं तो वो आपको, अ, सिक्सटीन जी बी का स्टोरेज प्रोवाइड कराते हैं जो कि Free होता है। ओके दोस्तों, लेकिन एक टाइम के बाद जब आप अपने गूगल स्टोरेज पे, यानी कि गूगल ड्राइव बोल सकते हैं जिसे, ओके दोस्तों, वहाँ पे ज़्यादा डेटा चला जाता है तो वो भी एक टाइम के बाद भर जाता है और उसके बाद वो आपसे प्रीमियम के लिए बोलता है। ओके दोस्तों, हालांकि ये चीज़ ज़्यादा लोगों को नहीं पता होगी क्योंकि दोस्तों सिक्सटीन जी बी का स्टोरेज लोग ज़्यादातर यूज़ नहीं करते, लेकिन मुझे, अ, और बहुत सारे लोगों को इस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है। आप जैसे ही गूगल ड्राइव खोलेंगे तो वहाँ पे आपको मैसेज वगैरह भी दिख जाते हैं। ओके दोस्तों, कि इस तरीके से आपका ये स्पेस है जो रनिंग आउट हो रहा है, तो इसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। ये एप्लीकेशन जिसके बारे में बता रहा हूँ ये आपको हंड्रेड जी बी तक का स्टोरेज क्लाउड प्रोवाइड कराएगी। ओके दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन को जैसे ही खोल लेंगे आपको इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको आपकी जीमेल आईडी डाल देनी है। ओके दोस्तों, जीमेल आईडी की मदद से आप इसे कर सकते हैं। यहाँ पे आप मेन्यू पे जैसे ही जाएंगे दोस्तों, ओके दोस्तों, यहाँ पे आप अपलोड का ऑप्शन देख सकते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है यूजिंग ज़ीरो परसेंट ऑफ हंड्रेड जी बी, यानी कि मैं हंड्रेड जी बी तक का यूज़ कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, अब मैं फ़ोटो पे जैसे ही क्लिक करूँगा दोस्तों, ओके यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये मेरे स्टोरेज बता रहा है कि D C I M, camera, Facebook, क्या चीज़ मुझे अपलोड करनी है क्लाउड स्टोरेज पे। आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से अपलोड कर सकते हैं उन सब चीज़ों को और उसके बाद अपने <clears throat> मोबाइल से उस चीज़ को हटा सकते हैं। तो बेसिकली अगर मैं बताऊं तो ये एप्लीकेशन आपको Free में hundred G B cloud storage provide करा रही है। ओके दोस्तों, तो ये एप्लीकेशन काफ़ी अच्छी है। इसके रिव्यूज़ आप देख लीजिएगा, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कराऊंगा। रिव्यूज़ देखेंगे आपको रिव्यूज़ भी बहुत अच्छे मिलेंगे। तो इस एप्लीकेशन को यूज़ कीजिएगा, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। इसके अलावा वीडियोस, डॉक्यूमेंट जो भी आप अपलोड करना चाहते हैं अपलोड कर सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे आपको सौ जी बी तक का स्टोरेज मिल जाता है। ओके दोस्तों, यहाँ ऑप्टिमाइजेशन पे जा सकते हैं। अगर आपको ऑप्टिमाइज़ करना है स्टोरेज आपका तो आप ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, फाइल्स देख सकते हैं यहाँ पे, गैलरी, डिवाइस, डॉक्यूमेंट। ओके दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं जो भी आप सेट करना चाहते हैं। जो चीज़ आप डिलीट करेंगे वो आपको बिन में मिल जाएगा, बिन फोल्डर में। ओके दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा गूगल ड्राइव पे भी बिन फोल्डर होता है। ओके दोस्तों, ट्रैश बिन होता है, यहाँ पे भी आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। तो आप इस एप्लीकेशन को ज़रूर से ज़रूर यूज़ कीजिएगा, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। तो Free में अगर 100GB cloud स्टोरेज मिल रहा है तो मुझे नहीं लगता ये डील बुरी होगी। ओके दोस्तों, तो आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं, यूज़ करके ज़रूर बताइएगा ये एप्लीकेशन कैसी लगती है। ये एप्लीकेशन अगर आपको ज़रा सी ही पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग tips, tricks और नई नई वीडियोज़ में नई नई ऐप्स के साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों।